Realme 5 Pro के launch के बाद इंडिया में September मैंने के end में Realme अपने डिवाइस XT लेकर आने वाली है दोस्तो तो इसमें आपको 64 Megapixel का इंडिया का सबसे पहला Quad Rear Camera, इसके साथ In Display Finger Print Sensor, एक Pop-Off Selfie Camera और साथ में आपको Snap Dragon का 730G Processor देखने को मिलने वाला है तो क्या है इसे स्मार्टफोन का Official Pricing, Official Launch Date और इंडिया में इसमार्टफोन आपको कब तक देखने को मिल सकता है हम इस वीडियो में चानने वाले हैं तो चलिए दोस्तो इस वीडियो की सुरुआत करते हैं दोस्तो सबसे पहले बात करें इसके डिजाइन की तो एक Polycarbonate का बैक देखने को मिलेगा जो की Glossy Grad इंड बैक फिनिश के साथ आएगा साथ में Quad Rear Camera का सपोर्ट इसमें देखने को मिले का जिसका Resolution 64 Megapixel होने वाला है इसके साथ अगर फ्रंट की बात करें तो 6.5 इंच का एक Super AMOLED पैनल देखने को मिलने वाला है जिसके साथ in-display fingerprint sensor और एक Pop-up राइजिंग केमरा भी आएगा बात करें अगर इसके processor की तो Snapdragon 730G processor देखने को मिलने वाला है जो कि Oppo में इसके पहले आपको देखने को अरड़ी मिल चुका है इसके साथ Android Pie का support देखने को मिलेगा बट most probably chance है कि इसमें Realme अपना खुद का custom OS प्रोवाइड करें जो कि first time इसी smartphone में इंडिया में आने वाला ह इसके साथ अगर RAM variant की हम लोग बात करें तो दो RAM variant इसके में launch होंगे 6128GB and 8256GB बात कर लेते हैं इसके cameras की तो quad rear camera का support इसमें देखने को मिलेगा जिसका primary sensor आपको 48 नही 64 MP इसवार मिलने वाला है जो कि Samsung के GW1 का sensor होगा इसके साथ 13 MP का एक ultra wide angle lens साथ में 5 MP का एक telephoto lens और 2 MP का एक macro lens देखने को मिलने वाला है इसके साथ है अगर बात कर लेते हैं front camera की तो selfie के लिए इसमें आपको 25 MP का selfie shooter देखने को मिल सकता है या फिर maybe 32 MP का एक pop-up selfie camera भी देखने को मिल सकता है बात करें बैटरी की तो 4065 MP के battery वोग के 3.0 fast charge के support के साथ इसमें आईगी जो की आपको out of the box से देखने को मिल जाएगा जैसा कि Realme X और Realme 3 Pro में आपको देखने को मिला था साथ में 3.5 mm jack और USB Type-C port भी इसमें देखने को मिलने वाला है फाइनली दोस्तों बात कर लेते हैं कि इसके pricing और launch date की तो इंडिया में ये smartphone आपको September के end या फिर October के starting में देखने को मिलेगा जैसे कि मादो सेट ने Realme 5 Pro के launching event में confirm किया था इसके साथ इसका pricing जो है वो की 17 या 18,000 के mid में ही रखा जाएगा जो base variant है 6GB और 128GB इसी price range के अंदर में आपको एक Snapdragon 730 processor साथ में 25MP का pop-up selfie camera इसके साथ एक 6.5 इंच का full HD plus display और सबसे बड़ी बात 64MP का required rear camera देखने को मिल जाता है